तो मेंस किस तरह से लड़के तैयार ऐसे में क्या जो लड़के अभी मेंस की तैयारी कर रहे हैं फिजिकल की तैयारी को भी साथ में रखें? ये आउट ऑफ सिलेबस था या कुछ ऐसा क्वेश्चन था जो एक्सपेक्टेड नहीं था, तो क्या उन सब चीज़ों को देखते हुए आप इस तरह का क्वेश्चन सेट कर रहे हैं आप मेंस के लिए?
स्ट्रेटजी ये होना चाहिए कि देखिए,
जो लड़के अभी मेंस की तैयारी कर रहे हैं फिजिकल की तैयारी को भी साथ में रखें।
जहाँ तक पारदर्शिता की बात है तो आप लोग जैसे मीडिया चैनल वाले लोग बार बार मुद्दा उठाए हैं, बोर्ड के द्वारा उठाया गया सही कदम है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। daroga बहाली 2213 की चल रही है प्रक्रिया, एक स्टेप आगे निकल चुकी है क्योंकि PT का रिजल्ट आ चुका है। और ऐसे में आप देख रहे हैं कि एक बड़ी संख्या है अभ्यर्थियों की। ये पटना के गुलाब घाट में ये अभ्यर्थी परीक्षा दे रहे हैं। ये परीक्षा देते अभ्यर्थी जो आपको नज़र आ रहे हैं ये मेंस की तैयारी को लेकर परीक्षा दे रहे हैं। और ये जो पूरा ऑर्गेनाइज किया हुआ है वो है ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी के द्वारा, और उसके जो संस्थापक हैं Raushan Anand, वो हमारे साथ हैं। रोशन जी, Live Nation7 में आपका स्वागत है।
धन्यवाद आपका।
ये जो आप परीक्षा आयोजित करते हैं, जिस तरह से ओपन है, ये सारे अभ्यर्थी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसका मकसद क्या है?
देखिए, इसका मकसद सिर्फ ये है कि विद्यार्थी अपने आप को आकलित कर सके कि वो किस स्थिति में है। और जो टेस्ट होता है, टेस्ट में परीक्षा के अकॉर्डिंग सौ क्वेश्चन होता है, तो उस क्वेश्चन को बना करके ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शामिल हो करके अपने आप को आकलित कर सकता है कि उसकी क्या स्थिति है और कौन सा सेक्शन उसका वीक जा रहा है, कहाँ पे उनसे क्वेश्चन गलत हो रहा है, उन चीज़ों के ऊपर काम करके अपने आप को बेहतर बना करके फाइनल सिलेक्शन ले सकते हैं।
तो ए, जिस तरह से PT में परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था, जो कई तरह के आरोप भी अभ्यर्थी लगाए कि आउट ऑफ सिलेबस था या कुछ ऐसा क्वेश्चन था जो एक्सपेक्टेड नहीं था, तो क्या उन सब चीज़ों को देखते हुए आप इस तरह का क्वेश्चन सेट कर रहे हैं आप मेंस के लिए?
जी, निश्चित तौर पे हर पहलू को देखते हुए क्वेश्चन सेट किया जाता है। और देखिए, जो प्रीलिम्स का परीक्षा हुआ है उसमें कुछ क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस है वो आपके सिलेक्शन को निर्धारित नहीं करता है। अगर वो क्वेश्चन सिलेक्शन को निर्धारित करता तो प्रीलिम्स का कटअप 61.5 नहीं होता, कटअप थोड़ा इंक्रीज होता। तो उन चीज़ों के ऊपर विद्यार्थी को मेरे ख्याल से ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन जो टेस्ट होता है, टेस्ट में उन चीज़ों को शामिल किया जाता है।
तो मेंस की जिस तरह से आ, मतलब आप ये क्वेश्चन सेट कर रहे हैं, तो इसलिए अपने आप को किस तरह से लड़के तैयार करें, मतलब आ, क्या उनका एक ये स्ट्रैटेजी होनी चाहिए?
देखिए, उनका स्ट्रेटजी ये होना चाहिए कि देखिए, आपको जो भी प्रीलिम्स पास किए हैं, मेंस की तैयारी कर रहे हैं, ऑन एवरेज बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं।
बारीक चीज़ों पर उनका ध्यान जाना चाहिए। कुछ चीज़ ऐसा है जिस पर विद्यार्थी का ध्यान एकदम नहीं जाता है। अगर उनको फाइनल सिलेक्शन चाहिए तो कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे आप अगर परीक्षा का क्वेश्चन देखेंगे सत्रह सत्रह जब वैकेंसी आई थी तब से लेकर आज तक, तो लगभग हर परीक्षा में विश्व इतिहास से एक से दो क्वेश्चन या दो से तीन क्वेश्चन पूछा गया है। विद्यार्थी इसको इग्नोर करता है, तो इन चीज़ों को इग्नोर नहीं करना चाहिए। फिर इतिहास की ही बात करें तो इतिहास में आपको अगर हंड्रेड परसेंट करना है तो एक साहित्य और दूसरा युद्ध, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो छोटा छोटा बारीक चीज़ों पर उनको गौर करना चाहिए और हमारे ख्याल से सिलेक्टेड बुक लेकर के लोगों को पढ़ना चाहिए। उहापोह में नहीं रहना चाहिए कि ये पढ़ ले, ये पढ़ ले, ये पढ़ ले, नहीं, कभी नहीं। कुछ सिलेक्टेड बुक चूज कर ले वो अपने अनुसार, या फिर उनके जो भी मार्गदर्शक है उनसे चूज करवा ले और स्टडी टेबल पर उन्हीं बुकों को लेकर के सिर्फ और सिर्फ जितना अधिक से अधिक बार होता है उतना अधिक से अधिक बार पढ़े। बहत्तर पुस्तक पढ़ने से अच्छा है एक पुस्तक को बहत्तर बार पढ़े, ये ज़्यादा बेटर है।
ये आपने बहुत बड़ी बात बोली। और एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा होता है मार्केट में, एटम बम, कैप्सूल, इंजेक्शन, इस तरह के बहुत सारी बुक मिलती हैं जो आपको 10 दिन में एकदम तैयार कर देंगी, ऐसा दावा करती हैं। इन सारी चीज़ों पर आपका क्या कहना है?
इनसे विद्यार्थियों को बचना चाहिए। अगर उनको फाइनल सिलेक्शन चाहिए तो फाइनल सिलेक्शन के लिए जो है उनका जो सिलेबस है, सिलेबस के अकॉर्डिंग उनको पढ़ना चाहिए। एटम बम से कोई विद्यार्थी फाइनल सिलेक्शन नहीं ले सकता है, वो बस एक प्रकार से कहिए मार्केटिंग लोग करता है, उससे विद्यार्थियों को कोई फ़ायदा नहीं होता। उन चीज़ों से विद्यार्थियों को बचना चाहिए।
और एक अंत में एक क्वेश्चन पूछेंगे कि मेंस की तैयारी कर रहे हैं अभ्यर्थी, जितना समय PT और मेंस के बीच में है, हो सकता है कि संभावना यही है कि जब मेंस का रिजल्ट आए तो उसके और फिजिकल के बीच में भी उतना ही गैप रहे, तो वैसे में क्या जो लड़के अभी मेंस की तैयारी कर रहे हैं फिजिकल की तैयारी को भी साथ में रखें?
देखिए, इस पर अलग अलग लोगों का अलग अलग राय है, लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि दोनों काम आप एक साथ नहीं कर सकते हैं। अगर आप फिजिकल जाते हैं, आप थक जाते हैं, आप पढ़ाई सही वे में नहीं कर पाते हैं। तो मेरे ख्याल से, मेरा अपना ओपिनियन, हम जिस तरीका से विद्यार्थी को तैयार किए हैं, चौबीस सौ छियालीस में संस्थान के सौ प्लस लोग सिलेक्ट हुए हैं और उनको पढ़ाई से लेकर के फिजिकल तक हम करवाए हैं। तो हम अपने अनुभव के आधार पर हम विद्यार्थी को ये कहेंगे कि फ़िलहाल उनको पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे करना चाहिए। 24 अप्रैल को परीक्षा हो जाता है, उसके बाद मिला लेंगे, क्वेश्चन तो लगभग आउट हो ही जाता है, क्वेश्चन ऐसे बोर्ड बाहर नहीं निकलने देता, लेकिन फिर भी क्वेश्चन बाहर आ जाता है। सभी टीचरगण कटअप देते हैं, उन सभी चीज़ों को देख करके अगर उनको लगेगा कि नहीं हम कटअप पार कर रहे हैं, तो मेंस परीक्षा के ठीक अगली सुबह या एक दो दिन बाद से उनको फिजिकल में लग जाना चाहिए। अभी फिजिकल की तैयारी मेरे ख्याल से, मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, नहीं करना चाहिए।
अच्छा, मैंने तो एक सवाल और मेरा रह गया कि पारदर्शिता को लेकर एक सवाल उठता रहा है हमेशा से, होम सेंटर, ओएमआर शीट की कार्बन कॉपी, क्वेश्चन पेपर, ये ऐसे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर हमेशा सवाल उठ जा रहा है bpssc पर। तो क्या लगता है कि अब मेंस में कुछ इस तरह करना चाहिए ताकि वो सारे सवाल ख़त्म हो जाएं और पारदर्शिता बिल्कुल साफ रहे?
देखिए, जहाँ तक पारदर्शिता की बात है तो आप लोग जैसे मीडिया चैनल वाले लोग बार बार मुद्दा उठाए हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा बोर्ड सुधार भी किया है। और पिछले दिनों जो एक हिंदुस्तान पेपर में आपको स्टेटमेंट आया था आयोग के आयोग के अध्यक्ष का, उस स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि मेंस का जो परीक्षा होगा वो होम डिस्ट्रिक्ट में नहीं होगा, तीन जिला में होगा, पटना, गया, मुजफ्फरपुर।
आंसर की
तो ये बोर्ड के द्वारा उठाया गया सही कदम है कि मेंस का परीक्षा सिर्फ ये तीन डिस्ट्रिक्ट में करवा रहा है, ये अच्छी बात है। उसके बाद अगर बोर्ड ये चाहती है कि उन पर प्रश्न ना खड़ा किया जाए तो इसके लिए हमको लगता है क्वेश्चन पेपर स्टूडेंट को दिया जाना चाहिए, आंसर की भी स्टूडेंट को दिया जाना चाहिए और एक कार्बन कॉपी भी दिया जाना चाहिए। ये तीन चीज़ अगर दे देते हैं, हमको लगता है आरटीआई, फिर आरटीआई के जवाब का कोई मतलब नहीं रह जाता है, लेकिन फिर भी अगर स्टूडेंट आरटीआई का जवाब भी मांगता है तो वो दिया जाना चाहिए, ताकि बोर्ड पर किसी भी प्रकार का कोई किंतु परंतु सवाल न खड़ा।
दिया जाना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, शुक्रिया।
तो ये रौशन आनंद ने साफ ये बात कही कि क्या करे ऐसा आयोग जिससे कि उसकी पारदर्शिता पर उंगली ना उठे। साथ ही साथ एक अहम बात और भी कही, वो ये कि बहत्तर किताब पढ़ने से बेहतर है कि एक किताब को बहत्तर बार पढ़ा जाए। तो ज़रूरत है कि एक एक बात को ध्यान से सुना जाए और उस पर अमल करें ताकि बाईस सौ तेरह में अपनी जगह बना सकें अभ्यर्थी और अपने कंधे पर दो सितारे लगाकर biharpolice में daroga के पद पर पदस्थापित हो सकें। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।